Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बना रहे हैं गर्मा गर्म पकोड़े। बारिश तो शुरू हो गई है तो हमें गर्मा गर्म पकोड़े ज़रूर खाने चाहिए। तो मैं आपको जल्दी से बता देती हूँ। उसके लिए हमें चाहिए एक बड़ा बॉल कैबेज और एक बड़ा ऑनियन मैंने लंबा लंबा करके काट लिया है। एक कप बेसन हम लेंगे यहाँ पे। एक छोटा टीस्पून अजवाइन जो कैरम सीड बोलते हैं। और फिर मैंने यहाँ पे लिया है चार ग्रीन चिली और एक छोटा सा अदरक और थोड़ा सा कड़ी पत्ते और स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसे बनाएंगे। अब और मेरे को थोड़ा सा चाहिए कुकिंग सोडा। आगे और टिप्स है, आप ज़रूर देखिए पूरा वीडियो। यहाँ पे मैंने लिया है कैबेज और मेरा जो ऑनियन था मैंने मिक्स कर लिया है यहाँ पे। अब मैं इसमें डालूँगी कड़ी पत्ते, थोड़े से तोड़ के डाल दीजिए तो अच्छे लगते हैं, अच्छा खुशबू आता है इससे। अब ग्रीन चिली आपको चाहिए तो आप ऐसे काट के डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे जो हमारा अजवाइन था उसे ऐसे थोड़ा मसल के हाथ में डाल देते हैं, अच्छे से खुशबू आता है। अब डालते हैं स्वाद अनुसार नमक। अब इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। देखिए ये सबको थोड़ा ऐसे प्रेस करके ज़ोर से मिक्स करना है ताकि अच्छे से कैबेज ऑनियन वो सब एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाए। अब मैं डाल रही हूँ ग्रेटेड जिंजर। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बेसन। अब हम एक सीक्रेट टिप्स मैंने बोला था, अब इसमें डालेंगे दो चम्मच सूजी, जो रवा होता है वो सूजी हम इसमें डाल देते हैं। अब थोड़ा सा पानी लेंगे और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी हमें लगभग तीन चार स्पून ही चाहिए होगा, तो आप मिक्स करते वक्त देख के मिक्स कर लीजिए। ये देखिए मैंने यहाँ पे मिक्स कर लिया है। आपको इतना ही थिक रखना है और इससे ज़्यादा थिक नहीं रखना है और ना ही पतला करना है। अब इसमें डाल रही हूँ कुकिंग सोडा। कुकिंग सोडा डालने के बाद हाथ से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। हम कढ़ाई में तेल डाल देंगे। यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल ले लिया है। अब पकोड़े को फ्राई करेंगे। आप हाथ से इसी तरह डाल के फ्राई कर सकते हैं तो अच्छा लगता है, नहीं तो आपको हाथ नहीं चाहिए, हाथ क्लीन करके हम स्पून में भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे हाथ से ही डाल दे रही हूँ। बस पकोड़े आपको इधर उधर करके उल्टा करके अच्छे से कुक कर लेना है, दोनों तरफ पलट के अच्छे से कुक कर लेना है। ज़्यादा ब्राउन नहीं होना चाहिए, गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना चाहिए।
बहुत ही टेस्टी रहता है ये। शाम को आप चाय के साथ आप इसे खा सकते हैं और कभी-कभी तो कुछ भी नहीं है तो आप इसे राइस के साथ भी खा सकते हैं। ये देखिए पकोड़े मेरे हो गए हैं, बहुत ही सुनहरा गोल्डन कलर आ गया है। तब मैं इसको निकाल ले रही हूँ। मीडियम फ्लेम में फ्राई किया था मैंने। अब टिश्यू पेपर में निकालने के बाद हम इसे प्लेट में सर्व कर लेंगे। आप इसे टमाटो सॉस के साथ बहुत ही अच्छा रहेगा ये। चाय के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you.